हेलो काई से वेलकम बैक टूदी चैनल तो भाई कार जैसे ही एक लाग प्लस प्लॉटर चल जाता है तो भाई कार में कॉमन इशू आता है वह पीकप का तो भाई यह जो प्रॉब्लम में काफी ज़दा बड़ा है रिकना सॉलूशन है एक दम छोटा से तो भाई आज रूटो इन केस से अधर को ठीक आज होता है तो भाई इस वोड़ा आपको जबबताने वालों सु भाई करें प्काफ प्रॉब्लम का जो रिजन होता रहा है अधम छोटा सा होता है बस दो से चार जीज आपको चेक बापने च्ञार को दिखाने की जरुबत नहीं है सबसे पहले है अगर प्रॉपर नहीं लिपाता जिसे कान क्या पता अंदर यह और फिल को मिक्शर नहीं नहीं पता जिसे कान गाड़ी का जो पीक भी कम हो जाता ज्याधा यहाँ यह फिल्टर फिल्टर करने के बाद को रिस्पॉंस नहीं आए तो इसकेंड चीज है न वह अपनी का मास एर बाद करें नहीं पर बताता हूं कैसे खोल के साफ करें इसमें दोनट्स लगे होते हैं और बेश्चे के लिए जो मास एर फ्लो का जो सेंसर रहे हैं यह यह एर फिल्टर के बॉड़ी में यह यह लगा हुआ है इसको क्लीन करना नहीं आता तो इसको डॉडी-40 यह फिर किसी फ अगर प्रेट्र करें तो तीन चीज आपको क्लीन कर रहे हैं सबसे पहला आपको एर फिल्टर फिर मास एर फ्लो सेंसर उसके बाद जो तीसर चीज आप अपने गाड़ी का प्लग तीनों चीज को साफ करोगा अपके गाड़ी का जो पीकाप वापस आजागा प्लेस नहीं इसका अंका अगर टीजल फिल्टर पूरा चोक हो गयाला तो क्या होगा गाड़ी के इंजन में अच्छा सा फ्यूब सपिलाइगा नहीं तर्फ तो क्या होगा उस अट।क उपक गिरेगा अगर गाड़ी के इसले च्प्र फियूब करने लग जाए तो अपको जो सबसे पह पीकप और मैलेज के थूरूबर तको सबसे बहुत करना है तो प्रवलम है तो बहुत है और कि अपके स्टेब्त करना तो आसा प्रवब्लम मिलता है फैसर होता है कि आपके यही सब एले तो